राधे राधे, हर हर महादेव। तो आज जो मैं आपके साथ स्टोरी शेयर करूँगी, काफ़ी खूबसूरत है, आप लोगों को भी काफ़ी अच्छी लगेगी। तो कहानी कुछ कुछ इस प्रकार है कि बहुत समय पहले की बात है, भगवान विष्णु जी अपने सवारी गरुड़ के साथ कैलाश पर्वत गए शिव जी जी से भेंट करने। और गरुड़ जी बाहर बैठ गए और जो विष्णु जी थे वो अंदर चले गए शिव जी से भेंट करने और गरुड़ जी बाहर बैठ के कैलाश की खूबसूरती को निहार रहे थे। वो देख रहे थे कि कैलाश पर्वत कितना खूबसूरत है और ऐसे ही उन्होंने एक छोटी सी चिड़िया को देखा जो वहीं कैलाश पर्वत पे बैठी हुई थी। उस वो बहुत ही रंग बिरंगी सी चिड़िया थी और गरुड़ जी गरुड़ जी सोच रहे थे कि कितनी खूबसूरत चिड़िया भगवान ने बनाई है। तो इतनी ही देर में यमराज जी आए और जब यमराज जी आए तो गरुड़ जी ने उनको प्रणाम किया और और जो यम जी थे उन्होंने उस चिड़िया की ओर बहुत आश्चर्य से देखा और अंदर गरुड़ जी को आभास हो गया था कि निश्चय ही इस चिड़िया का अंतिम समय नज़दीक है, इसीलिए यमराज जी ने इन्हें इसे ऐसे देखा। गरुड़ जी को थोड़ी चिंता होने लगी तो उन्होंने क्या किया, गरुड़ जी की उड़ने की रफ्तार बहुत तेज़ है। गरुड़ जी उड़े और उन्होंने चिड़िया को अपने पंजे में भरा और मीलों दूर उसे चिड़िया को एक पत्थर के ऊपर रख, चिड़िया को पत्थर पे रखने के बाद गरुड़ जी ने भगवान से कहा कि भगवान आप इसकी रक्षा करना और गरुड़ गरुड़ जी वापस कैलाश पर्वत पे आ गए। और वहाँ बैठ के फिर से कैलाश पर्वत की खूबसूरती को निहारने लगे। इतनी देर में जो उनकी सभा थी वो ख़त्म हुई और सभी बाहर आए और इतने में जो गरुड़ जी थे उन्होंने उस, उनको यम जी को प्रणाम किया और पूछा कि यमराज जी, आप उस चिड़िया को ऐसे आश्चर्य से क्यों देख रहे थे? तो यमराज जी ने बताया कि चिड़िया का अंतिम समय आ गया था, कुछ ही मिनटों में उसकी मौत आ, होनी थी, इसीलिए मैं उस चिड़िया को ऐसे देख रहा था। मैं ये सोच रहा था कि चिड़िया का अंतिम समय, चिड़िया की मौत यहाँ कैलाश पर्वत पे नहीं होगी, वो एक घने जंगल में जब वो पत्थर के ऊपर बैठी होगी तब उसे एक सांप खा जाएगा। आ, मैं यही सोच रहा था कि ये चिड़िया इतनी दूर क्या कर रही है, चिड़िया उड़ गई है, निश्चय ही चिड़िया की मौत हो गई होगी। तो गरुड़ जी बहुत हैरान हो गए कि मैंने तो उस चिड़िया को बचाने के लिए उसे इतनी दूर जंगल में ले जाके रखा था और वो शायद अब मर चुकी होगी। ऐसे ही आप लोग बताना आपको स्टोरी कैसे लगी। ऐसे ही हमारी लाइफ की कितनी सारी प्लानिंग होती है कभी कभी वो आ, नहीं पूरी होती और आ, किसी ने क्या कमाल लिखा है कि आपका कद कितना भी ऊँचा क्यों ना हो, आप अपना आने वाला कल नहीं देख सकते। इसीलिए हमें, हम अपना आने वाला कल तो नहीं बदल सकते, पर हम आज में भगवान जी को याद करके, अपने कर्मों को अच्छा करके, हो सकता है कि हम अपने कुछ जो पाप हैं उनको मिटा सकते हैं। और बहुत सारे ऐसे सिचुएशन आती हैं जब हम किसी और की आ, मदद भी कर सकते हैं, हमें करनी भी चाहिए। अगर भगवान आपको ये अवसर देते हैं तो आप बेज़ुबानों को ज़रूर खाना दीजिए। आज ये स्टोरी इतनी ही थी। आज मैंने नाम जप किया और रनिंग की, वॉक की और एक्सरसाइज की। आज की, आज का मॉर्निंग रूटीन बहुत ही अच्छा था। आज मैं मंदिर में भी गई थी और मैं 108 धतूरे के फूल के माला बनाई थी शंकर जी के लिए। राधे राधे।